Hello guys, welcome back to our channel intraday trade analysis. और यहाँ पर देखिए मंडे के दिन मार्केट साइडवेज रहा, ठीक है। और मैंने लेवल आपको बताई थी, मार्केट अगर 490 की रेंज क्रॉस करता है तो हम बाइंग के लिए जाएंगे। और मार्केट में देखिए यहाँ पर 600 700 का मार्केट का हाई है, ठीक है। और मार्केट फिर इसी रेंज में साइडवेज रहा, ठीक है। तो मार्केट अभी 42,650 की रेंज अगर क्रॉस करता है कल, तो फिर मार्केट में हम 14,800 के करीब आएंगे। और डाउन साइड के लिए मार्केट अगर आता है तो फर्स्ट अपना सपोर्ट होगा 300 का, और उसके बाद मार्केट आएगा 150 की रेंज के करीब, ठीक है। ये बात हमारे को ध्यान में रखना है। देखिए अगर मार्केट यहाँ पर इस रेंज को क्रॉस करता है 470 या इस रेंज के आसपास ओपन होता है, तो हम मार्केट में सेलिंग के लिए आएंगे और ऊपर के लिए मार्केट में बाइंग के लिए जाएंगे, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना है, मार्केट में कब अपने को बाय करना है और सेल करना है, ठीक है। ये हुआ अपना फर्स्ट हाफ में, ठीक है। अगर सेकंड हाफ में देखिए मार्केट अगर 800 के करीब ही मार्केट अपना वेट अपना वक्त निकाल देता है, तो हम मार्केट में डाउन साइड के लिए 200 का रिट्रेसमेंट ले सकते हैं मार्केट में, ठीक है, बैंक निफ्टी में। तो अगर मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है तो फ्लैट होने के बाद हमारे को यहाँ पर 15 मिनट Trade नहीं करना है। Trade नहीं करना मतलब देखिए, अगर उसकी कैंडल हमारे को 5 मिनट की कैंडल अगर देखते हैं तो मार्केट अगर किसी भी रेंज को क्रॉस करता है तो हम बाइंग और सेलिंग के लिए जाएंगे मार्केट में। कौन सी, ये वाली देखिए, ये है अपनी 450 की, ठीक है। फ्लैट ओपन होने के बाद 430 की, और ऊपर के लिए हमारे लिए 14,660 की, ठीक है, करीबन 100 पॉइंट। और उसके बाद ही हम वहाँ पर Trade करेंगे, क्योंकि आज तो मार्केट पूरा साइडवेज रहा और कल मार्केट यहाँ पर ट्रेंडिंग हो सकता है ओपन होने के बाद, ठीक है। और हम 800 के करीब पहुँच सकते हैं मार्केट में, ठीक है, 800 900। अगर देखिए यहाँ पर market big gap up open होता है, देखिए यहाँ पर 700 यहाँ पर होगा मार्केट 380 के नीचे अगर ओपन होता है तो हम यहाँ पर Trade नहीं करना चाहिए हमारे को, अगर big gap up down open होता है तो। हाँ, अगर मार्केट फिर 5 मिनट के कैंडल हमारे को वॉच करना है, मार्केट कौन सी करता है, ग्रीन करता है या रेड, अगर रेड करता है तो मार्केट में हम सेलिंग करेंगे मार्केट में, ठीक है, कल के दिन। और बाइंग का अगर आता है मार्केट में थोड़ा सा वेट करेंगे मार्केट यहाँ पर बाइंग का लेने के लिए टू साइड के लिए, ठीक है, तभी हम वहाँ पर Trade करेंगे। अगर यहाँ पर देखिए 14,015 की रेंज के आसपास आता है तो हम बाइंग के लिए जाएंगे मार्केट में, ठीक है। अभी देखते हैं निफ्टी।
अगर निफ्टी में हमारे को Trade करना है तो निफ्टी में 18,000 हमारा रेजिस्टेंस है परफेक्ट, ठीक है। और हमारे को 18,015 का भी Trade ले सकते हैं यहाँ पर। और डाउन साइड के लिए मार्केट में लेना हम पड़ेगा हमारे को 70,880 की रेंज को क्रॉस करना पड़ेगा और मार्केट फिर इस रेंज तक आ सकता है 70,800 के करीब, ठीक है। इन दोनों पर आप Trade करें।